हेलो बच्चों, बेलकम इन माई ओनलाइन प्लेटफॉर्म पॉर इस्टडी तो जैसा कि मैं आप लोगों के साथ हिूमन डिप्रोडक्शन का दो लेक्चर डिसकस कर चुके थे जिसमें हम पहले में जन्रल क्लाशिब के से पढ़े थे और दूसरे में अपन ने पढ़ा था इस्क्रोटम शैक मतलब मेल Clar को जैसा कि आप सबको पता है कि जो इस्क्रोटम शैक है इसमें होती है testis, آब हम इस टेस्टीज का देखेंगे बेटा, इंटर्नल स्ट्रेक्चर बहुत ही इंपोर्टन और बहुत ही जबार्जस्टीज है तो मज़ा आएगा आप लोगों के साथ यह लिखी हुए इस कोटम साइक की थेयोरी तो हम इस कोटम साइक की थेयोरी यहां देखने से पहले हम इसका समझेंगे बढ़िया से करेंगे बेटा आप देखिए बेटा अब हम आप लोगों के साथ देखते हैं रे डाइग्राम जहां से बहुत ही मजा आने वाला है आपको बस ऐसा लगए कि आप किसी साधी में आए हो और बस कुछ नों कुछ खाय जा रहे हो मतलब मज़ेदार चीजे हैं यहां पर देख किसी में आपको पता है कि टीन लाय calm उससे पहले मैं नहीं और यहां पर यहां से क्या किया राभ यह अब यह और यह ष्टरीस का अपन ने यह बना लिया है उसको हम बोलते हैं Mediastium Testis पहले अपने यहां से Testis को दो पार्ट में Divide करेंगे और यह जो Testis को दो पार्ट में Divide करता है इस लेयर को हम बोलते हैं बेटा Mediastium Testis क्या क्या बोलते हैं Mediastium Testis क्लियर अब आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि जो Testis होती है न बेटा यह दो पार्ट में Divide होती है इस पार्ट इस राइट टेस्ट इस और इस पार्ट अब यहां से सबसे जो में थौट आता है तो यह जो टेस्टी से नहीं बेटा तो जैसे यह जो दो पार्ट में Divide किया राइट अब उसके बाद देखो पूरे के पूरे टेस्टीस को में तीन लेयर होती है अब वह तीन और कॉन कॉन सी है तो सब से बाहर जो लेयर होती है इस और लेयर को अपन बोलते हैं बेटा ट्यूद का आउटे को बोलते हैं ट्यूद का वेजाई नेलिस मातiken को अब यह जो आउटर लेयर ना बेटा ठीक है बेटा अब ये जो आपकी आउटर लेयर है यह आपकी आउटर फ़स्ट लेयर जो है जिसको हम बोलते हैं ट्यूनिका बेजाइनेलिस यह आलेडी डबल लेयर होती है बाहर बाले को हम बोलते हैं तीनिका वेजाइन अलिस पेलाइटल and अंदर वाली लियर को बोलते हैं टिनिका वेजाइन इलस यह बीसराल थीडोई यह तीडोटि यह अपनी यह तीके Mom Profile जो मिडिल लेयर है इसका नाम बेटा ट्यूनिका एल्बू जीनिया क्या नाम इसका तो इसका नाम बेटा क्यों नीका एल्बू जीनिया क्या नाम इसका ट्यूनिका एल्बू जीनिया जो कि फाइब्रस कनेक्टीट उसु का बना होता है जो कि dense, fibrous, connected tissue का बना होता है, यह अपना जो बना होता है बेटा, यह बना होता है, dense, fibrous, connective tissue, clear, यह हो गई internet structure of testis की दो layer, अब तीसरे layer की अधी हम बात करें, तो जो third layer होती है बेटा, तो यह मानिए कि यहां से देखिया, testicular lobules होती है, ऐसे यह हो जाएगा, अपना testicular lobule, यह बेटा, testicular lobule, ठीक है, और testicular lobule को एक layer cover करती है, जो कि इसकी third layer होती है, यह testicular lobule को एक और layer cover कर रही है, ठीक है, जो कि इसकी third layer होती है, जिसको हम बोलते हैं, हैं, यह इसकी third layer है, जिसको हम बोलेंगे, ट्यूनिका, वैस्कुलोशा, क्या बोलेंगे इसको, ट्यूनिका, वैस्कुलोशा, तीूनिका, वैस्कुलोशा, इसकी third layer होती है, जो कि, मेडियास्टियम टेस्टिस से औरिजिन हो रही है देखिए ना यहां से निकल रही है क्लियर हुआ चलिए अब इसके बाद देखेंगे जो इस तरह के टेस्टिकुलर लोब्यूल होते हैं तो पूरी की पूरी टेस्टिस में बेटा यह 200, 250 होती हैं क्या आज टेस्टिकुलर लोब्यूल मतब एक टेस्टिस में 200-500 टेस्टिकुलर लोब्यूल होती हैं और इन टेस्टिकुलर लोब्यूल में एक लोब्यूल में इस तरह से 2-3 एक लोब्यूल में इस तरह से किसी किसी लोब्यूल में 2 या किसी किसी लोब्यूल में 3 इस तरह से बेटा सेमनी फेरस ट से मैं इसका नाम यहीं लिख देता हूं ठीक है इस तरह से दो से तीन एक लोबियूल में 203 सेमनी फेरस टीब्यूल होती हैं जैसा कि अदि आपन बात कर देते हैं पूरी की पूरी टेस्टिस में कितनी हो जाएंगी बेटा सेवन हेंड़ टू... थाउजन सेवन हेंड़ड टू ठाउजन सेवन हैंड़ ने फेरस टीब्यूल होती है अब सेवन फेरस टीब्यूल आगे चलके एक बड़े टीब्यूल में ओपन होती जिनको अंपन क्या बोलते हैं अब देखिये 700 से 1000 क्या है 700 से 1000 अपने सेमेनी पेरस उस्टिन ऋप इसको हम बोलें गे tubuly recti यह होता है tubuly recti अब यह tubuly recti एक बड़े pipe में इससे भी बड़े pipe में open होती है ठीक है यह इस तरह से बड़े pipe में open होती है जहां से कुछ duct like structure बाहर निकलते हैं जिसको हम बोल देते हैं क्या wash referencia यहां से कुछ ऐसे duct like structure बाहर निकलते हैं अच्छा इनका का नाम है इनका नाम है इनका नाम है आप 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 कि अधिए टेस्टीस कि आप टूल्टी कि वाश referencia अब इसके बाहर यह देखिए ऐसे duct like structure निकलता है जिसको हम बोलते हैं वाश यह देखिए कोईड लाइक की स्टेक्चर आप देख पा रहे हूं कोईड लाइक की स्टेक्चर फॉर्म करती हैं जिसको हम बोलते हैं एपी डिडाइबिश इसको अपन बोलते हैं एपेड़ाइमिस एपेड़ाइमिस होता है यहां पर स्पॉम का यहां पर बेटा स्पॉम का मैचुरेशन होता है तो आप बोल सकते हो मैचुरेशन अप इसपॉम यहां पर इसपॉम का मैचुरेशन होता है जहां पर इसपॉम 24 से 48 घंटे तक रुखता है ठीक है अब यह जो अपना एपेड़ाइमिस है एपेड़ाइमिस के आल्रेडी तीन पार्ट होते हैं एपेड़ाइमिस के आल्रेडी तीन पार्ट होते हैं पार्ट फर और पेडिदायमीस और नीचे वाले को बोलेंगे यह मोब इक जएगराम में हम 750 देखेंगे यह जो mensen four यहblack किस अपना एक पूरा कपूरा डाइग्राम बन azah जाया है तो हम इसको एक बार फिर से समझ लेते हैं यह इसका एरिया ज़्ादा है लेट साइड बाले पार्ट में अब इधर पहें तीन लेयर होती है ट्यूनिका बेसाइनेलिस ट्यूनिका और बीडेन्पयंद्टन सबस्क्राइश बलाताई का मुझा यह नहीं वोट है उसके अधर वानने लेयर की बात करें तो अंतर वाले यहीं से जो टेस्टिकूलर 로बियूल नुकेली हए थे टेस्टिकूलर लबयूल को एक लेयर कवर करती है जिसको हम क्या बोल देंगे टूनिका बेजाई नेलेश कलियर हुआ जिसको हम बोल देंगे टूनिका शुलोसा अब उसके बाद आते clicking हम देखते हैं कि तो जो टेस्टिकुलर लोब्यूल थे तो पूरी टेस्टिस में बेटा 200 से 200 टेस्टिकुलर लोब्यूल थे जिसके एक लोब्यूल में 2 या 3 सेमनी फेरस टीब्यूल थी जहां पर इस परम का फॉर्मेशन होता है पर जो परियर अब सेमनी फेरस टीब्यूल थी यह एक बड़े पाइप में बडरे डक्ट में ओपन होती थी जिनको हम क्या बोल लहें थे टूबली रेक्टी अर्टी के नंबर कितना था लेटा टून्टी तो थार्टी बीच से ऊपर होग है तो आप उसको बोलने हैं एक कान है वास इफ्रेंशिय उसको अपन क्या बोलने थे वास इफ्रेंशिया जो की टोटल नंबर किता होता है बेटा दस से बारा 10-12 होता है 1700 अब यह बास्य फ्रेंश ऐसम है ऊपर जाकर एक अपडी यान कि अब आपके रिबियृक्य तो जैसे आपने देखे होगे दूल्य को जब आफ दूलें को सहरा पहना के गोली में बैठाते हो और जब चलती है तो जो दूलें के ए से मतलब जैसे डूला है डूले की पगडीं मस्त ऐसे पगडी पहना हुआ है अपीछे कुछ लटका हूँ रहता है तो जब वो चले गा आट है स्वेया ऐसे-से कर्ब पार्ट होता है'm the arrest इ्म जो 20 भाळाँ थोता है और लास्ट भाला पार्ट जो होता है अब यह 3 क्यों कौन से फार्ट है तो हम यहाँ समझेंगे जैसे माली जै कि मैंने बोला था एप डिडायमेश ना यह टेस्टीस था it test is के उपर से यहाँ पर पे क्या तो यह इसको के पूट इप्ट इपीडाय मिजने हैं क्लियार या इसका एक और नाम है Globus Major देन यदि हम बात करें बीच बाले पार्ट को तो हम इसको बोलते हैं Corpus Epididymis ठीक है बैटा लास्ट बाले पार्ट के दि हम बात करें Epididymis को तो इसका नाम है Cauda Cauda Epididymis Clear बैटा और ये जो टेस्टिस ये Epididymis बाला पार्ट हो गया अब Epididymis बाले पार्ट से जो एक और डक्ट होती है वो Abdomen में जाती है Abdominal Scrotum Psych से Abdomen में जाती है अई ये जो पार्ट Scrotum Psych से Abdomen में जाता है इसको हम बोलते हैं बैटा Vos Differential और ये यहां से कहा जाती है Abdomen वाला रास्ता है अब ये Spum जो फार्म होते हैं टेस्टिस में उसको लेके कहा जाता है Abdomen में तो अब हम समझेंगे कि ये Abdomen में कैसे जाता है यहां से ये क्या लेके ऐसे Abdomen में जाता है तो हम Next Lecture में समझेंगे Wash Differential के बाद की कहानी की Wash Differential कैसे Spum को Collect करके और Abdomen में Seminy Waste Abdomen में Seminal Waste Cycle से होते हुए कैसे ये Penis के थूँ बाहर रिलीज होता है जिसको हम बोलते हैं Ezekulation Clear बेटा तो हम इसको समझेंगे Lecture No.4 में कहां समझेंगे Lecture No.4 में अब इसके हम बेटा आप लोगों के साथ थोड़ा सा थेवरी डिसकस करना चाहेंगे तो आज आई आपन थेवरी डिसकस करते हैं इसका चले जैसे के इंटेर्नाल स्टेक्चर आप टेस्टिस में लिखा टेस्टिस इस कबर बाई 3 कोट ये तीन कोट से कवर होती है कौन-कौन सा आपको पता है ट्यूनिका, वेजाइन एलिस ट्यूनिका, अलबुजीन या ट्यूनिका, वैसकुलोसा क्लियर हुआ बेटा आउटर मोस्ट लेयर को ट्यूनिका वेजाइन एलिस middle layer को tunica albogenia और inner layer को tunica vasculosa अब उसके बाद दे हम tunica vasculosa की बात करेंगे तो tunica vasculosa has a parietal and visceral layer दो layer होती है जो कि पूरे testis को cover नहीं करती तो it cover the whole testis except the posterior border from where the testicular vessels मतलब कि जहां पर testicular vessels or nerves entry करती है उस बाले part को यह cover नहीं करती है जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यह जो outer layer होती है यह पूरे layer को cover नहीं करती जहां से nerves और blood vessels अंदर या बाहर जाती है इस बाले part को यह पूरी कि पूरी जो outer layer है जिसको हम tunica vaginalist बोलते हैं यह देखिया cover नहीं कर रही बेटा ठीक है देन दा tunica albuzynia is dense अब यह हम second की बात करेंगे tunica albuzynia तो यह tunica albuzynia जो हो था मैंने आपको बताया था dense white fibers coat covering the testis all around the posterior border tunica albuzynia इस थाना यह जो पूरे को cover करती है इस बार tunica albuzynia thicked to form the vertical septum called the mediastium testis अब यह tunica albuzynia एक 20 से divide form करती है जो कि testis को दो पार्ट में divide करता है जिसको हम बोलते हैं क्या mediastium testis clear हुआ इसको हम बोलेंगे mediastium testis उसके बाद देखेंगे अपन अब यह हो गया बैटा इसका internal structure of testis जो कि आपका 3D diagram है आप इसको भी समझने का try करिए तो सबसे पहले देखिए head of epididymes epididymes का head जहां पर sperm store होता है 24 to 48 hour यहां पर sperm को होता है maturation मैंने अभी आपको बताया उसके बाद efferent ductules body of epididymes epididymes testicular arteries RT मतलब red color की उसके बाद testicular vein मतलब कि यह blue color की उसके बाद parietal layer है ना ट्यूनिका बेजानेलिस का parietal layer और ट्यूनिका बेजानेलिस का visceral layer यह दो layer हो गई उसके बाद आपने बद करें ductus difference मतलब कि wash difference बाला पार्ट हो गया जो कि abdomen में निकलता है यह बालो जो पार्ट यहां से बाहर निकल के कहां जाता है abdomen बाले पार्ट में जाता है अभी मैंने बताया ट्यूनिका यह हो गया आपका second layer फिर tail of epididymes मतलब कि epididymes का last बाला पार्ट जो मैंने बता था cauda epididymes यह लास्ट बाला पार्ट जो काउड़ा है फिर उसके बाद cavity of tunica vaginalis semiferas tribules जहां पर is pump form होता है semiferas tribules rated testis मैंने बता दिया इस्टेट semiferas tribules septa testis tunica vaginalis यह फॉल्मेलटीज के लिए है बागी हमने इसको आपको पहले ही सारा का सारा डेटेल बता दिया हूँ उसके बाद यह अपन बात करेंगे थार्ड यार बस डीड करते जाओ फटा पर खताम हो जाएगा चलिए सबसे अब मैं लास्ट में देखूंगा त्यूनिका वैस कुलोसा इस दा इनर मोस्ट वैस दा इनर मोस्ट वैस कुलर कोट अना वैस कुलर कोट और टेस्टिस प्लाइन टेस्टिकुलर लोबुल इच लोबुल 123- 우리 farus tibu जोइंटाखेश और टिवरेटंबली रक्टि सनटिटना अन्य वैस क्लियाल करें करके आँगे निकलता है क्लियर है एंडे व्हों नेन टवर्ड कॉप तीच बि gel da adaptive का एक नेटवर्ड को पाल था हूर यह आप यहां पर रहाई याद कर लिजे कुछ ऐसा था ऐसा और यहां से कुछ ऐसे पाइप निकल रहे थे और यह पाइप से वास इफिरेंसिया बाहर निकल रही थी यहां बना रही थी एपे डेदाइमिस क्लियर थी फ्लियर थी यहां बनाता है एपे डेदाइमिस बाला पार बनाता है करता है उसके बाद टोटल नंबर आप साथ से सारे साथ सो से एक हजार या साथ सो से हजार आप लेके चल सकते हो यह जो कि आपके कि आपको याद रहना है अपर अपर हाई-लीत पार हम बोलेंगे कि पुद इपीडिया इंटेमिस अप्रस और लास्ट बाले पार कर बोलेंगे कोई हैं कउडा अपिडिडिया मैं ग्लोबस माइन भी बोलते हैं करें है इंटर दा इन साइड अब्दॉमिनल काविडिती तू form to the scrotal sac in the form of wash difference ductus difference terminal dilated part of wash difference are called the ampoula याद रखिएगा wash difference and epidermis both developed from the wolfion duct यह भी याद रखिए नीट में आ सकता है नेक्स बैटा आप यहां पर यह दिए हुए है कि जो अपना wash पूर्षिए हिए और यहां पर अपना क्या दिया हुआ है आपना wash difference है ठीकैज़ माली यहां से यहां तो हम बोलेगे और लियार जो नी होती है circular muscles की और जो इसके अंदर वाली लेयर होती है वो बनी होती है एक इसलियम की और same to same ऐसा कहां होता है वो डिफरेंसिया में भी होता है तो आप इसको अच्छे से note कर सकते हैं और note करने के बाद आप इसको एक बार जाता है और कहां तक पहुंसता है जिसको अपने देखें लेक्चर नंबर फोर्थ में आप लोग हमारे साथ बने रहे गांवा जो भी आपको डाउट आता है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा बेटा चलिए ठीक है थेंक्यू सो मच